दोस्तों, कुछ दिनों पहले बोनी कपूर ने जूम को दिए इंटरव्यू में नो एंट्री के सीक्वल को लेकर कई खुलासे किए। उन्होंने बताया था कि इस फिल्म में सलमान खान, anil kapoor और फरदीन खान की जगह वह नई तिकड़ी को लाने जा रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने उस नई तिकड़ी के नाम का भी ऐलान कर दिया था। बोनी कपूर ने बताया था कि वो इसमें वरुण, दिलजीत और अर्जुन कपूर को कास्ट करने वाले हैं। हालांकि फिल्म में एक्ट्रेस कौन होंगी इसे लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई थी, लेकिन अब एक रिपोर्ट में इसे लेकर भी बड़ा अपडेट सामने आया है। अनीस बज़मी के निर्देशन में बनी फिल्म नो एंट्री में बिपाशा बसु, एशा देओल, सेलिना जेटली, लारा दत्ता, समीरा रेड्डी और नीता शेट्टी दिखाई दी थीं। इसके बाद इसके सीक्वल को लेकर खबर आई कि इसमें भी एक या दो नहीं बल्कि दस एक्ट्रेस दिखाई देंगी। अब उनमें से तीन के नाम सामने आ गए हैं। दरअसल bollywood हंगामा की एक रिपोर्ट के अनुसार नो एंट्री के सीक्वल में मानुषी छिल्लर, श्रद्धा कपूर और कृति सैनन दिखाई दे सकती हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार मानुषी, श्रद्धा और कृति फिल्म में अर्जुन, वरुण और दिलजीत के साथ स्क्रीन साझा करती हुई दिखाई देंगी। यह तीनों एक्ट्रेस पहली बार एक साथ स्क्रीन शेयर करने के साथ साथ अभिनेताओं के साथ भी पहली बार स्क्रीन शेयर करेंगी। फिल्म नो एंट्री साल 2005 में release हुई थी, जिसे उस समय लोगों ने काफी पसंद किया था और movie ने बॉक्स ऑफिस पर भी अच्छी कमाई की थी। अब इसके सीक्वल की कमान भी अनीस बज़मी संभालने वाले हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि इस movie का काम इसी साल दिसंबर में शुरू हो जाएगा और इसे अगले साल release किया जा सकता है। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।